नमस्कार दोस्तों, कांग्रेस ने बड़े ज़ोर शोर और प्रचार के साथ अपने घोषणा पत्र को जारी किया था, लेकिन अब सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि कई खामियों को लेकर कांग्रेस ने घोषणा पत्र समिति के सदस्यों को फटकार लगाई। बताया जा रहा है कि घोषणा पत्र के कवर पेज पर राहुल गांधी की छोटी तस्वीर को लेकर सोनिया गांधी काफ़ी नाखुश थी। उन्होंने घोषणा पत्र समिति के सदस्य राजीव गौड़ा को इसके लिए फटकार लगाई। साथ ही इस मुद्दे पर उन्होंने समिति के अध्यक्ष पी चिदंबरम से भी बात की और कमियों की तरफ़ उनका ध्यान दिलाया। सूत्रों का कहना है कि मंगलवार को घोषणा पत्र जारी होने के कार्यक्रम से एक दिन पहले ही सोनिया गांधी ने राजीव गौड़ा को डांटा भी था। सोनिया गांधी की आपत्ति दरअसल दोस्तों तीन चीज़ों को लेकर थी। एक तो उसे घोषणा पत्र का कवर पेज उतना आकर्षक नहीं लगा जितना होना चाहिए था। साथ ही दूसरी चीज़ ये थी कि राहुल गांधी की तस्वीर काफ़ी छोटी थी और उसको भी नीचे लगाया हुआ था। साथ ही कवर पेज पर महात्मा गांधी की कोई तस्वीर नहीं थी। इन्हीं तीन कमियों को लेकर उन्होंने राजीव गौड़ा को डांटा। घोषणा पत्र के कवर पेज पर एक चुनावी रैली की तस्वीर दी गई है। ये एक दूर से लिया गया फ़ोटो है, जिसमें सैकड़ों हज़ारों लोग दिख रहे हैं। ऊपर बाईं ओर टैगलाइन है, हम निभाएँगे। सबसे नीचे बाईं ओर कांग्रेस का चुनाव चिन्ह पंजा और उसके ठीक दाईं ओर राहुल की एक छोटी सी तस्वीर है। गौरतलब है कि दोस्तों, कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र को जारी करते हुए कई बड़े वादे लोगों से किए थे, जिसमें एक बड़ा वादा ये था कि वो मार्च 2020 तक 22 लाख नौकरियाँ देंगे, साथ ही गरीबों को बहत्तर हज़ार रूपए पर साल दिया जाएगा। इसके अलावा रक्षा और कश्मीर मुद्दों पर भी कई बातें की गई थी।
दोस्तों Special Khabar देश दुनिया की ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। इसलिए अपडेट न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।